आप लोगों को तो पता ही होगा हमारा ब्रहमांड हर सेकंड फैल रहा है मगर क्या आप लोगों को पता है ब्रहमांड का अंत कैसे होगा स्टीवन हौकिंग द्वारा दिया गया थियोरी से हमें पता चलता है कि आज से लगभग पांच अरब वर्षों में सूर्य एक रेड जायंट बन जाएगा जो अगले एक सो ट्रिलियन वर्षों में पृत्वी को धीरे धीरे निगल जाएगा और लगभग पांच सो ट्रिलियन वर्षों बाद कोई और तारे पैदा नहीं होंगे और सभी मौझूदा तारे वक्त के साथ साथ मर जाएगे एक एक करके ब्रमांड की सारी रोष्णी बुझ जाएगी और पूरा ब्रमांड मृत तारों और ब्लैक होल से भर जाएगा सारे ब्लैक होल अंततर मृत तारों को निगल जाएगे और समय के साथ कुछ भी नहीं बचेगा और वे प्रोटॉन जिन से आप और मैं बने हैं वे ग्रहतारे हर एक चीज वे प्रोटॉनस एक भौतिक शून्य में समा जाएगा और सारे ब्लैक होल एक दूसरे के साथ कॉलाइड होते हुए हौकिंग रेडियेशन के प्रभाव से शून्य में खो जाएगा और नहीं तो अंत में बचा दो सूपर मैसिव ब्लैक होल कॉलाइड के कारण एक नए ब्रहमांड का शुरुआत होगा मगर फिलहाल ये सारी चीजें हमारे लिए कल्पना मातर है और आप लोगों को ऐसे रहस्यमई चीजों के बारे में जानने में दिल्चस्पी है तो एस्ट्रोवर्स तथा एस्ट्रो साइंस के साथ जुड़े रहिए